नमस्कार दोस्तों, आज के हफ्ते किताब के बदले हम एक किताब के चैप्टर का सारांश देखेंगे। इस चैप्टर की बहुत मांग आ रही थी मेरे पास और वो है ब्रेकिंग द हैबिट ऑफ़ बीइंग युअरसेल्फ़ नाम की जो किताब है जो डिस्पेन्जा की, जो मैंने ऑलरेडी उसका सारांश डाला हुआ है। तो इस किताब में से जो फिफ्थ चैप्टर है, पांचवा उसका चैप्टर जो है वो है सर्वाइवल वर्सेस क्रिएशन और इसके बारे में एक्सप्लेनेशन की बहुत लोगों से मांग आई थी। तो मैंने इस हफ्ते सिर्फ ये फिफ्थ चैप्टर का जो समरी है, फिफ्थ चैप्टर के बारे में मैंने बात की है इसमें सर्वाइवल वर्सेस क्रिएशन। हमारा शरीर कैसे हमारे अच्छे और बुरे हालात के लिए काम करता है, इस बात को जो डिस्पेन्जा इस चैप्टर में बताते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब भी हम तनाव में होते हैं, टेंशन में होते हैं, स्ट्रेस के अंडर होते हैं, तो हमारा शरीर सर्वाइवल मोड में होता है, मतलब जैसे तैसे जिंदा है बस। और जब हम शांत होते हैं, विचार नहीं कर-, करते, मतलब मन और शरीर दोनों बिल्कुल शांत होते हैं, तो हमारा शरीर क्रिएशन मोड में होता है। मतलब शरीर में रिपेयरिंग, यानी जो भी टूट फूट हुई है तो उसे ठीक करना, ग्रोथ यानी हमारे सेल्स यानी कोशिकाओं को लेकर सभी प्रकार की प्रतिकार शक्ति को बढ़ाना, रीजनरेशन यानी नए सेल्स यानी कोशिकाओं को बनाना, रिजुवेनेशन यानी शरीर के हर अणु को तरोताजा बनाना, ये सारे काम क्रिएशन मोड में होते हैं जो हमारी तंदुरुस्ती को बढ़ाते हैं। हमारे ब्रेन यानी दिमाग का जो फ्रंटल लोब होता है वो हमें और बेहतर तंदुरुस्त बनाने के लिए तीन तरीके से काम करता है। पहला तरीका है मेटाकॉग्निशन, मतलब खुद के बारे में अवेयर होना, जागरूक होना। जब तक हम ये नहीं देखते कि हम कैसे विचार कर रहे हैं, हम कैसी भावनाओं को पकड़े रखे हैं, हम अपने आप में कोई बदलाव नहीं ला सकते। यानी हम अपनी क्रिएशन पावर, खुद को नया बनाने की जो ताकत है हमारी, उसे अनदेखा कर देते हैं। जैसे कि अगर हमें हर बात की बहुत ज़्यादा चिंता होती है तो हमें पहले इसे स्वीकार करना होगा कि हाँ, मैं कुछ ज़्यादा ही चिंता करती हूँ। तभी हमारे पास उसे बदलने का चॉइस होगा कि मेरे चिंता करने से तो मेरे प्रॉब्लम कम नहीं हो रहे हैं, तो चलो कोई और पैटर्न अपनाते हैं। दूसरा तरीका है क्रिएटिंग अ न्यू माइंड, मतलब हमें अपने आप से सवाल पूछकर, सेल्फ टॉक करके समझने, समझाने की और बताने की ज़रूरत है कि अगर मेरे चिंता करने से कुछ बदल नहीं रहा है और मुझे उसे बदलना है तो मुझे अपने चॉइसेस को बदलना होगा। जैसे कि अपनी पसंदीदा बातें ढूंढना और उन्हें करना, योगा, मेडिटेशन, रिलैक्सेशन और हमारे इंटरेस्ट वाली बातों को करना, उसमें मन लगाना, या फिर जिस बात की हमें चिंता है उसके बारे में पॉजिटिव इमेजिनेशन करना, कल्पना करना, विजुअलाइजेशन करना, एफर्मेशन लेना, ये सब हमारे मन में नई बातें, नए विचार, नई भावनाओं को लेकर आता है। और ये नए विचार हमारे ब्रेन यानी हमारे दिमाग में रीवायरिंग का काम शुरू करते हैं, जिसे जो डिस्पेन्जा न्यूरोलॉजिकली नया मन क्रिएट करना कहते हैं। तीसरा जो तरीका वो बताते हैं वो making your thought more real than anything else. मतलब हमें जो नए विचार, नए फीलिंग्स के बारे में सोचना है, उन्हें रिलैक्स स्टेट में, मेडिटेटिव स्टेट में जाकर, यानी पूरी तरह आरामदायक अवस्था में जब हम देखने, सोचने लगते हैं तो हम उन विचारों को हकीकत में ला सकते हैं। क्योंकि विश्राम अवस्था यानी रिलैक्स स्टेट में हमारा जो फ्रंटल लोब है वो पूरी तरह एक्टिवेट हो जाता है। इसे हम मेडिटेशन या ध्यान में भी कर सकते हैं। इस टेक्निक से हमें सिर्फ अपने शरीर को ही तंदुरुस्त नहीं बनाना है या सिर्फ ये इसी में नहीं हेल्प करता, बल्कि अपनी ज़िंदगी में अपने रोग प्रतिकार शक्ति को भी ये बढ़ाता है और अपनी ज़िंदगी में भी हमें रीवायरिंग करना अपने ब्रेन का, ताकि हम जो आज के हमारे हालात हैं उन्हें नया बना सके, उन्हें उस तरह से बना सके जैसा कि हम चाहते हैं, ये हम कर सकते हैं। तो ये तीन बातों से, पहला है जागरूक होना हमारे विचारों के बारे में, हमारे फीलिंग्स के बारे में, हमारे रिएक्शंस के बारे में जागरूक होना, अवेयर होना, फिर उसके ऊपर सोचना कि क्या ये मैं जो कर रही हूँ रिएक्शन ये नेगेटिव है, अगर मैं नेगेटिव रिएक्शन दे रही हूँ तो क्या मुझे ये पॉजिटिव रिजल्ट्स देगी। और ये सब सोचने के बाद अगर हम उसके बारे में बहुत ज़्यादा चिंता कर रहे हैं तो खुद को ये समझाना कि मेरे चिंता करने से कुछ नहीं होने वाला, तो मुझे तो जो चाहिए उसके ऊपर ही फोकस्ड रहना है। और वो जब मैं करती हूँ तब मैं अपने ब्रेन का, अपने दिमाग का रीवायरिंग शुरू हो जाता है। तो ये हम रिलैक्स स्टेट में रहकर भी कर सकते हैं। मैं एक रिलैक्सेशन टेक्निक यानी कि जो गाइडेड मेडिटेशन में आता है वो भी इसमें डाल रही हूँ जल्दी ही, ताकि अगर आप अपने आप को रिलैक्स नहीं कर पाते हैं तो उस गाइडेड मेडिटेशन के द्वारा आप रिलैक्सेशन में जल्दी जा सकते हैं और रिलैक्सेशन की प्रैक्टिस कर सकते हैं कि खुद को कैसे रिलैक्सेशन स्टेट में ले जाना है। रिलैक्सेशन का मतलब सिर्फ आराम से लेटना नहीं है, शरीर रिलैक्स करना नहीं है, हमारे मन को भी रिलैक्स करना होता है। और ये तीसरी बात है कि एक नए हमारे ब्रेन को, हमारे विचारों को क्रिएट करना, ताकि हमारा ब्रेन रीवायरिंग करके वही चीज़ें सामने ला सके जो हम चाहते हैं। तो ये इस फिफ्थ चैप्टर में जो डिस्पेन्जा बताते हैं कि कैसे सर्वाइवल मोड से हमें अपने आप को क्रिएशन मोड में ले जाना है, तभी हमारी जो एडिक्शंस है, बहुत सारे लोगों ने एडिक्शन के बारे में भी मुझे सवाल पूछा था कि ये कैसे हम कर सकते हैं। तो एडिक्शन अगर है अभी मेरे ज़िंदगी में, चाहे फिर वो किसी भी बात का हो, एडिक्शन का मतलब सिर्फ ड्रग्स या शराब या सिगरेट ऐसा नहीं होता है, चाहे किसी भी बुरी लत हो आपकी। आजकल को तो वो सोशल मीडिया चैटिंग, पूरा दिन सोशल मीडिया पे रहना, ये भी एडिक्शन ही है। क्योंकि कई बार मैंने देखा है कि बड़े तो बड़े, छोटे बच्चों को भी अगर मोबाइल कहीं भूल जाते हैं तो वो बहुत रेस्टलेस हो जाते हैं, उन्हें लगता है कि अब मैं कैसे ज़िंदा हूँ, तो वो सर्वाइवल मोड में आ जाते हैं, मतलब मोबाइल नहीं रहा उनके पास तो। तो सोचिए कि कितना बुरा असर उनकी शरीर पर, उनकी life पर इसका पड़ रहा होगा। तो इसलिए हमें ये डेलिबरेटली यानी कि प्रयत्नपूर्वक बहुत ज़्यादा कोशिश करके करना है कि हम आज जिस हालत में हैं, हमें अपने आप को इस सर्वाइवल मोड से लेकर क्रिएशन मोड में लेकर जाना है और उसके लिए हमें रिलैक्सेशन टेक्निक सीखना होगा या ध्यान मेडिटेशन अगर हम करते हैं तो वो सीखना होगा, तभी हम अपने आप को, अपने बॉडी को, अपने life को सर्वाइवल में से क्रिएशन में ले जा सकते हैं। ये कोई जादू या एक दिन में होने वाली चीज़ नहीं है, इसके लिए प्रैक्टिस ज़रूरी है। और अगर हम खुद के लिए कोई प्रैक्टिस नहीं कर सकते, 10-15 मिनट का टाइम नहीं दे सकते हैं, तो हमें अपनी ज़िंदगी में अच्छी चीज़ें लाने के सपने हमारे सिर्फ सपने ही रह जाते हैं, या खुद को डेवलप करने का, self development के बारे में हम जो सोचते हैं वो सपना ही रह जाता है। ये ऐसा ना हो, इसलिए चलिए आज से ही हम तीनों चीज़ों पर गौर फरमाते हैं। डॉक्टर जो डिस्पेन्जा ने लाखों लोगों को ये सिखाया टेक्निक और उनका ब्रेन का सारा रिकॉर्ड उन्होंने दिया है ताकि ये साइंटिफिकली प्रूव हो कि कैसे हम सर्वाइवल मोड को छोड़कर जब क्रिएशन मोड में चले जाते हैं तो अपनी life में, अपनी बीमारियों में बिल्कुल जैसा चाहिए वैसा पॉजिटिव मोड ला सकते हैं। तो ये था सर्वाइवल Vs Creation। अगर अभी भी आपको कोई सवाल है इसमें तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजिएगा, मैं उस पर और कोई एक्सप्लेनेशन तैयार करूँगी। लेकिन मुझे लगता है कि ये समझने के बाद हर किसी को पता चल जाएगा कि मुझे अगर मेरा आज बदलना है, फिर चाहे वो एडिक्शन हो चाहे या कोई और चीज़ हो, तो मुझे सर्वाइवल मोड में छोड़ना होगा और क्रिएशन मोड में खुद को लेकर जाना होगा। उसके लिए कम से कम खुद के लिए मुझे 10 से 15 मिनट पूरे दिन में अलग रखने ही होंगे। अगर हम ये डिसाइड करते हैं तो हमारे लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, हम कुछ भी कर सकते हैं, जो भी चाहिए वो हमारी ज़िंदगी में लेकर आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी से शुरू कर देते हैं और डेफिनेटली आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजिएगा कि ये एक्सप्लेनेशन आपको अच्छा लगा या और कुछ आप चाहते हैं तो मुझे भी खुशी होगी। धन्यवाद।